खास मुलाकात। आभासी दुनिया के मेरे दोस्तों, रतन लाल बोल रहा हूं। काम की बात लाल की क्लास में आपका स्वागत है और पेश है AmbedkarNama. कल शाम से मैं Uma Bharti के बयान पर चर्चा कर रहा हूं। कल उनका एक वीडियो आया था जिसमें वे सरकार से नाराज दिख रही थी, कह रही थी कि OBC को एक जाति में कन्वर्ट होना चाहिए, रोटी बेटी का संबंध बनना चाहिए, निजीकरण से पूरा आरक्षण खत्म हो गया है, जाति जनगणना का सवाल, तमाम कई तरह की बातें उसमें हो रही थी। और बात करने के सिलसिले में वहां पे Mahendra Singh Lodhi थे। Mahendra Singh Lodhi से परिचय करा दूं, ये इंजीनियर हैं व्यवसाय से, OBC महासभा के राष्ट्रीय कार्यकारिणी के कोर कमेटी के सदस्य हैं, बहुत एक्टिव हैं, हजारों इनके फॉलोअर हैं और Madhya Pradesh में जिन लोगों ने OBC मूवमेंट को आगे बढ़ाया है, उसको ताकतवर बनाया है, उसमें से एक ये भी है। dharmendra kishwaha का इंटरव्यू हमने किया है पहले, और आज हम Mahendra Singh Lodhi से बात करेंगे कि कल आप कुछ जोर जोर से कुछ बात कह रहे थे, मैं वीडियो आपका देखा है, मैंने कोशिश करता हूं कि वीडियो में साउंड आ जाए तो मैं उसको चला दूंगा, लेकिन मुझे लग रहा था कि आप Uma Bharti को थोड़ा सा हड़का रहे हैं, थोड़ा सा इस तरह की बात थी। चलिए, स्वागत है महेंद्र आपका AmbedkarNama में।
जी सर, जय भीम।
जय भीम।
सर जो मैं बोल रहा था उन्हें, क्योंकि उमा जी ने आज से 10 दिन पहले, इसके पहले शिवराज सिंह चौहान से डेलीगेशन मिला था। हम लोग लगातार अनिश्चितकालीन धरना देने जा रहे थे भोपाल में, और लगातार पुलिस अरेस्ट कर रही थी हजारों की संख्या में हम लोगों को। 28 का जो आंदोलन हुआ था Madhya Pradesh में, इसके बाद यहाँ बहुत ज्यादा दबाव में थी सरकार। तो शिक्षक भर्ती जो है उसको लेके हम लगातार ये प्रयास कर रहे थे कि और ज्यादा दबाव बनाया जाए। तो शिक्षक भर्ती जो जिसमें स्टे लगा हुआ है यहाँ पे, ये लगातार 27-28 तारीख के बाद कांग्रेस और BJP ये श्रेय लेने में कर रही है कि मैंने 27% आरक्षण दे दिया, मैंने 27% आरक्षण दे दिया, जबकि OBC महासभा 2018 जब 7 तारीख को सेंट्रल में 10% आरक्षण लागू किया गया तो वहां से हमारा रास्ता क्लियर हो गया था कि हमें जो हमारी OBC की संख्या उसके अनुपात में हिस्सेदारी मिलना चाहिए। तो हमने बुंदेलखंड जो सागर है वहां पे 137 दिन का धरना दिया था। ये इतिहास में पहली बार OBC समाज के लिए दिया गया, और जिसके कारण कमलनाथ सरकार ने 27% आरक्षण दिया दबाव में, सागर में जाके बोला गया, और उन्होंने अपने जो उनका वचन पत्र था उसमें रखा था, इसलिए हम लोगों ने लगातार प्रेशर बनाया। अब ये जब 28 तारीख को हम लोगों ने जब शिवराज सिंह चौहान का घेराव किया, इसके बाद बहुत बड़ा दबाव बना और लगातार ये श्रेय लेने में कर रहे थे, जबकि OBC महासभा और तमाम संगठन जो है, भीम आर्मी हो चाहे जयस हो चाहे जितने बड़े बड़े संगठन, सबका इसमें बहुत बड़ा सहयोग रहा 28 तारीख को। अब जब शिवराज सिंह चौहान से मिल लिए तो Uma Bharti को भी याद आ गई कि OBC महासभा से मिलना चाहिए। हमने कोई डेलीगेशन उनको नहीं भेजा था कि हमें मिलना है, पर उन्होंने भेजा कि हमें भी OBC महासभा से मिलना है। तो हमने 8 दिन इस पे बात करी, इसके बाद हमने उनको टाइम दिया, उन्होंने बुलाया और हम उन्हें समय दिया, तो हमने उनसे बात की। तो हमने ये बताने का प्रयास किया था कि देखिए Madhya Pradesh में जब 2003 के पहले सुखलाल कुशवाहा जी ने नारा दिया था कि Madhya Pradesh की जरूरी है और पिछड़ा वर्ग का मुख्यमंत्री जरूरी है, तो BJP ने उसको कैप्चर कर लिया और वो तो कुछ ना कुछ हुआ, तो उनके साथ जो घटना हुई वो अलग बात है। पर यहाँ पे क्या हुआ कि इन्होंने Uma Bharti जी को प्रमोट करके और पिछड़ों के नाम पे, क्योंकि Madhya Pradesh में पिछड़ा वर्ग 58% है, माइनॉरिटी 6% है और 52% OBC जो जिसको ये लोग हिंदू बोलते हैं वो है। अब यहाँ क्या हुआ कि Uma Bharti जब सरकार में आई तो इसके पहले दिग्विजय सिंह जो, क्योंकि मंडल कमीशन जब लागू हो गया था 92 में, तो इसके बाद ये यहाँ लड़ाई चल रही थी। अब यहाँ पे जब दिग्विजय सिंह की कुर्सी जाने वाली थी तो दिग्विजय सिंह एक चिट्ठी छोड़ के गए थे कि 27% आरक्षण पिछड़ा वर्ग को यहाँ पर देना है। अब यहाँ Uma Bharti को मिली, क्योंकि Uma Bharti तो पिछड़े वर्ग समाज से थी, मैं उनका बिल्कुल सपोर्ट नहीं कर रहा, पर जो रियलिटी हुई वो बता रहा हूँ। तो उन्होंने क्या किया सर कि जो 27% आरक्षण की जो फाइल थी वो आडवाणी जी के पास चले गए, क्योंकि उनकी सरकार थी उस समय। आडवाणी जी ने जैसे ही देखा कि ये तो बहुत गलत हो रहा है, तो उन्होंने जो हुबली कांड जो हुआ था उसमें उनको फंसा के और कुर्सी छीन ली गई। अब इसमें Uma Bharti का जो 6 महीने 8 महीने का जो कार्यकाल रहा उसमें आपको मैं बता देना चाहता हूं, इन्होंने क्या किया Madhya Pradesh में पिछड़ों के लिए बहुत किया था। कैसे उन की जो आरक्षण होता है 50%, उसमें इन्होंने ये किया था कि पहले हमारे OBC ST के लोग उस 50% सीट में से लेंगे, जो कट ऑफ हमारा ST का SC का है वो सामान्य के कट ऑफ से ऊपर जो आएगा उससे हम सारी सीटें भरेंगे, इसके बाद हम OBC में जाएंगे और इसके बाद हम SC ST में जाएंगे। ये यहाँ RSS को नागपुर में ये चल गया पता कि ये तो बहुत गड़बड़ होने वाला है। इन सभी कारणों के कारण उमा जी को यहाँ से हटा दिया गया था और कोई दूसरा रीजन नहीं था। अब बात ये हुई कि अब यहाँ ये है कि जब कल्याण सिंह का देहांत हुआ तो इन्होंने एक शब्द बोला कि कल्याण सिंह जी पिछड़ों के नेता थे, उमा जी ने बोला। तो वो जो मीडिया वाले थे उनने बोला कि वो तो कमंडल के नेता थे। तो इन्होंने ये बोल दिया कि कमंडल के भी हम नेता थे और मंडल के भी हम नेता थे। उमा जी ने बोल दिया हम तो मंडल के भी नेता थे। तो यहाँ क्योंकि ये बोलती नहीं थी ये चीज, अब यहाँ पे ये हुआ सर कि जब इन्होंने ये बोल दिया और इन्हें 20 दिन का टाइम लेके Madhya Pradesh में ये आ गए। अब यहाँ क्या चल रहा है कि जो गुजरात में आपने देखा होगा मुख्यमंत्री बदल दिया, वहां फ्लॉप हो गए ये लोग। यहाँ भी ये सरकार को जो इन्होंने विधायक खरीदे, जो भी किया इन्होंने, यहाँ भी फ्लॉप हो गए ये लोग। अब शिवराज सिंह चौहान को हटाने का आ रहा तो यहाँ पे ये इनको एक कठपुतली की तरह चाहे जिसको भी बिठाना चाहते हैं उसका काम चल रहा है। अभी Amit Shah भी आए थे यहाँ पे, तो ये प्रक्रिया इनकी चल रही है। तो उमा जी से हम लोग मिले, हमने बताया कि देखिए आपने बहुत हिंदू की राजनीति कर ली, बहुत सब कुछ कर लिया, RSS को बहुत फायदा पहुंचा लिया। 40 साल में मंदिर की राजनीति में करके आपने सवर्णों को भी आरक्षण दिला दिया 10%, और इसके बाद 40 साल सवर्णों का राज करवा दिया। आपकी पोजीशन क्या है, आपके समाज की पोजीशन क्या है, आप ये बताइए। तो उसमें वो कुछ नहीं बोल पाई। हमने उनसे ये बोला कि देखिए आपके नाम पे यहाँ पे नेतागिरी चल रही है, आपके नाम पे यहाँ पे लोग चल रहे हैं। तो हमने ये उनसे बोला कि आपके नाम पे जो है, जब OBC के नाम पे ये विधायक सांसद बन जाते हैं, ये सुनते नहीं है पिछड़ों की बात, ये सिर्फ RSS की दलाली गुलामी करते हैं और समाज को खुद प्रताड़ित करते हैं। अगर ये अगर टिकट लोधी को देते हैं तो लोधी बाहुल सीट होती है तो लोधी को देते हैं, कुर्मी बाहुल होती तो कुर्मी को देते हैं, यादव बाहुल होती है तो यादव को देते हैं। लेकिन एक और चीज समझिए, जब एक पंडित को टिकट देते हैं दुबे पांडे चतुर्वेदी त्रिवेदी को, तो हिंदू हृदय सम्राट विकास दुबे, हिंदू हृदय सम्राट जगदीश पांडे, मतलब लोधियों के बीच हिंदू हृदय सम्राट को पंडित को बना दिया, समझिए सर आप। लेकिन जब लोधी कुर्मी काशी पटेल कुशवाहा ये 3743 को टिकट जब दी जाती है तो इनको कहीं लोधी बोला जाता है तो कहीं ये कुर्मी बोला जाता है, मतलब जात के नाम पे सिर्फ वहां पे अपना विधायक बनाने की कोशिश करती है। वहां हिंदू नहीं बनता इनका, वहां इनको हिंदू ही लोधी कुर्मी काशी को किसी को नहीं बनाया जाता। मैं तो कह रहा हूं किसी पोस्टर बैनर में बता दीजिए, जब टिकट का बंटवारा होता है तो ये कब इनने लोधियों को, कुर्मियों, काशी पटेलों को और ST SC हमारे समाज के साथियों को इनने हिंदू हृदय सम्राट बोला हो या हिंदू हृदय कुछ भी बोला हो, नहीं बोलते। तो ये जो मैंने उनको बताया है कि आप अब आप तो समझ जाइए, कम से कम आपको लगातार हमको सबको दिखता, समाज को दिखता है कि आप बहुजनों की नेता हैं, पर आपने कभी खुल के इस विचार नहीं किया। उनने बोल दिया कि आपके पास संगठन नहीं है, हमारी कुर्सी हर बार छीन ली गई, हमने जब जब आपके लिए काम किया, ये बोला उनने।
तो हमने उनको बोला है कि हम सपोर्ट में, आज हमारे पास संगठन है, लोग हैं हमारे पास। मैंने आप सबका नाम बताया, दिलीप सर का, आपका, और तमाम जितने लोग काम कर रहे हैं। मैंने कहा आप कमजोर नहीं है हमारा बहुजन समाज, आप हर प्रकार से एक्टिविस्ट हो, चाहे संगठन हो, चाहे विचारधारा हो, चाहे हम लोग अब बड़ी अच्छी संख्या में बड़े अच्छे पढ़े लिखे और अपनी विचारधारा को आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं, इसलिए आप हमारे साथ आइए। तो उन्होंने एक शब्द वहां ये बोला कि रोटी बेटी का संबंध करना पड़ेगा। हम मतलब भोचक क्यों हो गए, मतलब हमें कभी समझ में नहीं आया कि इतनी बड़ी बात ये बोल सकती है वो। मतलब उन्होंने खुल के लाइव में बोला कि हमें रोटी बेटी के संबंध में आना चाहिए। मतलब उनके अंदर दर्द तो होगा सर, तभी ना ऐसे बोल सकते हैं। एक मतलब एक व्यक्ति, मतलब कुछ ना कुछ प्रताड़ना तो हुई होगी, ये चीज उनको समझ में तो आई होगी, ये हम कहाँ पीछे रह गए। उन्होंने बोला हमारे लोग साहू का लड़का अगर लोधी से शादी कर लेता है लड़की से तो लड़ाई हो जाती है, यादव का कुर्मी से कर ले तो लड़ते हैं हम लोग, तो ये लड़ाई को बंद करना पड़ेगा उन्होंने कहा, और ये मुझे अच्छी चीज लगी। फिर हमने बोला कि जाति का जनगणना होना चाहिए। अब उन्होंने एक उसमें ठीक है उनका, क्योंकि अभी वो BJP में हैं, हो सकता है कि जल्द मुझे लगता है हो सकता है बाहर भी हो जाए, या फिर OBC महासभा या मूल्यवाही संगठनों के साथ कुछ आगे के लिए करें, क्योंकि अब जो OBC वर्ग है वो प्रताड़ित हो रहा है। मतलब आप सोचिए कि जिंदा जला दिया जा रहा है। सागर में एक मार्शल कौम होती है यादव समाज, जो अपने आप को बोलती है कि हम बहुत बड़े वो हैं, उसको जला दिया गया सर। ये अपने आप को धोखे घमंड में रख के हम लोगों ने ये अपने आप को लोधी क्षत्रिय, लोधी यादव, लोधी कुर्मी, लोधी कुशवाहा, लोधी प्रजापति, मतलब ऐसे कर्म, मतलब अपने आप को छत्री छत्री बना के ये क्षत्रिय प्रजापति और ये इस प्रकार से छत्री छत्री करके और छत्री में ऐसा डुबो दिया है आपको कि चारों तरफ से भीग गए और सब खत्म हो गया आपका। तो अब यादव को जला दिया, यहाँ पे लोधियों के घर में घुस के ठाकुरों ने मारा Madhya Pradesh में। मतलब ये हर एक दो घंटे में घटना होती है Madhya Pradesh के अंदर। पूरा का पूरा मीडिया कभी दिखाता नहीं, हमारे पास मीडिया है नहीं। वो तो आप जैसे महान लोग जो इस प्रकार से काम कर रहे हैं, इतना टाइम दे रहे हैं सर, और हम लोगों की ये आवाज ऊपर तक ले जाने का काम कर रहे हैं। Madhya Pradesh में लगातार हम अब आपसे कह रहे हैं कि BJP कांग्रेस में हम तो ये OBC महासभा में दो फाड़ कर रहे हैं, हम चार फाड़ करेंगे BJP कांग्रेस में। ये क्यों? क्योंकि हर जिले में संगठन, हमारा हर जिले में सदस्य अभियान चल रहा है। हर 13 तारीख को पूरे देश में ज्ञापन देते हैं, Madhya Pradesh के ब्लॉक स्तर तक ज्ञापन देते हैं। इससे यहाँ की सरकार जो है बौखला गई है, टोटल टोटल बौखला गई है। तो हमारा जो काम है, हमारा तो उद्देश्य है OBC समाज को एक करें, OBC ST एक जो समाज है अपने मूलवासी महापुरुषों की विचारधारा पे काम करें, संवैधानिक अधिकारों के लिए लड़ें, और हमें कोई चीज करने की जरूरत नहीं है। जो धर्म पाखंड जो है, जो धर्म है, धर्म जिसका जो है उसको करो, कोई दिक्कत नहीं है, पर पाखंड में हमें अब लिप्त नहीं होना है। हम समझ गए, यही वो षड्यंत्र है उनका, जहां से वो नया रास्ता तैयार करते हैं। जब थोड़ा सा टाइम होता है तो ये पाखंड कर लो, जब थोड़ा सा टाइम मिलता है सोचने का तो ये पाखंड कर लो। लगातार हमारी बहू बेटियों को दुनिया भर के पाखंड में फंसा के सोचने का टाइम ही नहीं देते, ना बाबा साहब को पढ़ने का मौका देते हैं, ना सावित्रीबाई फुले को पढ़ने का मौका देते हैं, ना फातिमा शेख को पढ़ने का मौका देते हैं। तो ये जो षड्यंत्र है आज हमारा समाज सब समझने लगा है, और हम और बताने में भी कामयाब हो रहे हैं ये चीज, तो समाज जाग रहा है सर।
सर महेंद्र जी, सुना है कि वो कह रही थी कि फूले अम्बेडकरी आंदोलन की वजह से मुझे मेरे अंदर चेतना आई है, नहीं तो मैं तो पूजा पाठ करती थी सिर्फ।
देखिए वो बहुत बुद्धिजीवी हैं, उन्होंने यही तो कह दिया हमसे कि तुम्हारे पास संगठन नहीं है, तुम्हारे पास कुछ नहीं है, हम अभी अगर वो विचारधारा लेके आते हैं तो लात मार के और हमें नीचे कर दिया जाएगा। तो हम तो ये चाहते हैं कि तुम ताकतवर बनो, हम तुम्हारे साथ हर मंच में आएंगे। उन्होंने ये बोल दिया ना वहां पे कि आपके साथ हम हर मंच में हैं, जाति के जनगणना हो चाहे तुम्हारा। एक और खुल के बोला उनने कि देखिए एकाएक तो आप प्राइवेटीकरण बंद कर नहीं सकते, लेकिन हम जो प्राइवेटीकरण हुआ है उसमें खुल के ये बात कहें कि वहां पे हमारी संख्या के अनुपात में हिस्सेदारी होना चाहिए, मतलब जनगणना होगी तभी वो हो पाएगा, कह तो वही दिया उनने। और दूसरी बात एक और बोली उन्होंने कि जो दक्षिण में जो लिंगायत हैं जो हैं, उन्होंने क्या किया, रोटी बेटी का संबंध शुरू कर दिया और वो एक हो गए, और वहां का मुख्यमंत्री भी वो लोग तय करते हैं, सारी चीजें वो लोग तय करते हैं, इसलिए यहाँ भी हम वो लोग शुरू करते हैं, वो रोटी बेटी के संबंध स्थापित करते हैं OBC ST SC में। उनने ये भी बोला एक वीडियो में, क्या थोड़ा सा पहले नहीं चालू हुआ, उन्होंने ये बोला कि हमें क्या प्रॉब्लम है, हम क्यों नहीं समझ रहे हैं कि OBC ST SC में हम एक शादी ब्याह करना क्यों ना शुरू करें, क्या दिक्कत है, उन्होंने ये बोला। ये छोटी बात नहीं है। हमें पहले मैं उनके खिलाफ बहुत लिखता था सारी चीजें, पर मैं थोड़ा पॉजिटिव हो गया कि अगर वो आज ये कह रही हैं इसका मतलब है कि हमें इस रास्ते पे जाना चाहिए, क्योंकि ये जो है कम से कम उत्तर प्रदेश, Madhya Pradesh, राजस्थान, ये बड़ी नेता हैं, मैं मानता हूं। और अगर ये मूवमेंट को लेके चलेंगे और हम सभी लोग मिलके उनका साथ देंगे, वो हमारा साथ देंगे, तो हम आगे बढ़ेंगे। और BJP में आज की स्थिति में बहुत बड़ी खलबली मची है, मैं उनके साथ बैठा हूं, मुझे समझ में आ गया क्या होने वाला है।
जाति जनगणना होगा,
हाँ, जाति जनगणना होगा, उन्होंने बोल दिया मंच लगाइए, मैं आगे खड़ी होंगी
ठीक है। ऐसा है महेंद्र जी, देखिए हम बोलते हैं तो मान लिया 20,000 लोग सुनते हैं, आप बोलेंगे 30,000 लोग सुनेंगे, लेकिन Uma Bharti कोई बात बोलेंगी तो हो सकता है 2 करोड़ लोग सुने। तो जब आप संगठन, जब वो आ जाएंगे अगर आपके साथ OBC महासभा में, तो संगठन तो 4 दिन में पूरे Madhya Pradesh में और देश के अन्य भागों में खड़ा हो जाएगा। उनके आने से और ताकत बढ़ जाएगी ना। अब पहले आप मजबूत कीजिएगा तब आएंगे। आप मंच लगाइए, चाहे 100 रहे 500 लोग रहे, उनको बुलाइए, खुल के बोले। जब बोलना शुरू करेंगे तो इधर उत्तर प्रदेश की राजनीति में भी प्रभाव पड़ेगा, बिहार पे भी पड़ेगा, सब कुछ पड़ेगा। तो सवाल ये है कि वो पिछड़ों की हक की बात करती है, इसलिए साइडलाइन की जा रही है पार्टी। मतलब बचा क्या है उनके पास, खोने के लिए क्या बचा?
जी। उन्होंने साफ उन्होंने सर एक बात और कही, मैं आपको बताऊं।
दूसरा, हाँ।
उन्होंने कहा कि शरद जी बहुत बड़े बुद्धिजीवी व्यक्ति हैं। समझिए बात को, वो लाइन तो वही है उनकी। उन्होंने कहा वो इतने बुद्धिजीवी व्यक्ति हैं, मैं उनकी बात का समर्थन करता हूं। मतलब शरद जी क्या हैं, मंडल मसीहा हैं आज के हिसाब से। अब शरद जी का समर्थन करती हैं, नीतीश कुमार का भी समर्थन करती हैं, बोले कि ये लोग जो है और मैं भी उनके साथ खड़ी हूं। इसका मतलब आप समझ जाइए, क्योंकि अब जो BJP है इनको टोटल दरकिनार कर रही है और वो एक प्रकार से षड्यंत्र का रूप दे रही है, क्योंकि उनको पता है कि उत्तर प्रदेश और Madhya Pradesh में उमा जी बहुत बड़ा वोट बैंक हैं।
हम्म
OBC मूवमेंट में तो अब तो और ज्यादा होगी तैयारी, क्योंकि OBC एक हो गया यहाँ पे और बहुत बड़ी तादाद में घर से निकलना शुरू हो गया है। जब 10,000 की संख्या 28 तारीख को दिखाई आपने देखा, मतलब तो सब सारे पूरे देश की निगाहें बन गई कि वाकई कुछ होने वाला है और होगा।
हम्म
तो जो उमा जी हैं वो उनको मालूम है कि मुझे क्यों इन लोगों ने बार बार प्रताड़ित किया है, सिर्फ पिछड़ा वर्ग के कारण।
हम्म
भूपेंद्र सिंह डीएसपी साहब थे हमारे साथ, अभी आए थे, वो भी साथ में गए थे।
हम्म।
उनने कहा हमसे, हम पहले बहुत बुराई करते थे उमा जी की, उनने बोला कि आपको मालूम नहीं है उमा जी के बारे में, ये लगातार पिछड़ा वर्ग और ST SC के अलावा बात नहीं की इनने मुख्यमंत्री बनने के बाद। और उन्होंने अपना जो पीए बनाए, जितने भी बनाए, चारों तरफ जो सिक्योरिटी लगाई, सब कुछ उनने ST SC OBC के अलावा कोई नहीं था। तो ये बात क्या है, मीडिया कहीं बताती नहीं है किसी को, और उनको सीधा सीधा।
सवाल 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 ये इसको ये भी है कि SC ST OBC OSD बनाए हो चाहे सिक्योरिटी में रखे हो, सवाल वो नहीं, सवाल ये है कि अल्टीमेटली आपने Hindutva की राजनीति को मजबूत कर दिया ना भाई। आज आप दबाव बनाएंगे तो जाति जनगणना हो जाएगी, तो RSS BJP बोले क्या था लोधी साहब अब हमने करा दिया जाति जनगणना, तो आप चलिए आप आ जाइए, इधर आ जाइए, तो वो तो उसके लाभों को।
बिल्कुल सर, बिल्कुल बिल्कुल, वो आना चाहती ना, उन्होंने सर आना चाहती, उन्होंने ये बोल दिया है कि एक भगवान एक पूजा स्टार्ट करो, OBC एक हो जाओ। मतलब संकेत समझिए आप, संकेत क्या है, वही है ना कि चलिए वहीं चलते जहां पहले थे हम।
हाँ।
इसका मतलब तो यही हुआ, और क्या करेंगे, कौन सी पूजा करना है।
ठीक है, सुनर और लेटर अगर उमा जी वहां देखिए, वहां BJP में उनको कुछ मिलने वाला नहीं है। अब समझिए अब सेचुरेशन पॉइंट हो गया और BJP ने बहुत तबीयत से विनय कटियार, Uma Bharti और लेट कल्याण सिंह साहब जैसे लोगों का इस्तेमाल किया अपने Hindutva के राजनीति चमकाने के लिए इस्तेमाल किया, और इस्तेमाल करने के बाद आज विनय कटियार कहाँ है पता नहीं है मुझे आजकल। वो कल ही वीडियो देखा उमा जी को, कल देखा मैंने। तो ये तो जानते हैं कि how to use backward people, how to use Dalits. वो तो इलेक्शन और इस्तेमाल के लिए सिर्फ हिंदू है। भगवा वस्त्र धारण कर लेने से आप हिंदू नहीं, हिंदू का मतलब होता है सीधे जनऊ।
गैर जनेऊ हिंदू।
जी जी बिल्कुल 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 बिल्कुल
चलिए, आप लोग की बस चेतना आ रही है, अगर वो आती हैं, खुल के बात करती हैं, अपॉइंटमेंट फिक्स कीजिए, हम लोग मिलेंगे उनसे, उनका इंटरव्यू भी करेंगे।
बिल्कुल।
हम लोग
मैंने बात की है सर, आपका, दिलीप सर का, और जो भी एक्टिविस्ट हैं उन्होंने हामी भरी है कि मैं मिलना चाहूंगी। और उन्होंने एक चीज और बोली है कि हम जिस जाल में थे वहां ये बातें ही नहीं आई, चारों तरफ हमें किस चीज का सपोर्ट मिल रहा था उसका हम आगे बढ़ाते गए। अब उनको दर्द हो रहा है क्योंकि समाज प्रताड़ित हो रहा है सर बहुत ज्यादा। मतलब लोधी कुर्मी काजी पटेल जो पहले जायदाद जमीन सब कुछ था, आज एक एक एकड़ की जमीन बची है, एक घर बनाने की जमीन नहीं बची जो, तो क्या होगा इस समाज का? पूरा बर्बाद हो गया पूरा समाज। शिक्षा है नहीं इसके पास, इसके बाद बड़े अधिकारी कोई है नहीं। तो इनका जो यूज किया गया मंदिर के नाम पे, खासकर लोधी समाज का बहुत ही खतरनाक यूज किया गया। आज पूरा समाज रोड पे है, कोई बड़े स्तर पे अधिकारी है नहीं, इतना बड़ा समाज है। उत्तर प्रदेश में 8-9% समाज है, Madhya Pradesh में कम से कम 12-13% समाज है, 63 सीट पे बिल्कुल टोटल लोधी समाज खुद एक वो है। तो OBC वर्ग यहाँ पे कहीं कुशवाहा इसी कंडीशन में 50 समाज पे है, कहीं यादव है। तो ये जो है यहाँ पे 7-7% सर, सिर्फ 7% सवर्ण समाज है। लेकिन आप देखिए यहाँ विधायक 70-80 विधायक उनके भर हैं। तो ये जो राजनीति है,
पहले अब आप लोग हिंदू हैं, हिंदू का काम है खाली खेती बाड़ी करना, गाय दूना, विधायक बनने क्या कीजिएगा, तो कह ही रहे हैं जनेऊ ब्रांड।
अरे हम लोग तो गाय को चराने वाले व्यक्ति हैं, हम लोग घर मकान खेती करने वाला व्यक्ति है, इसमें कौन सा धर्म लगता है? हमारा तो धर्म जो है वो तो मिट्टी से जुड़ा हुआ धर्म है, हमारा मूल्यवासी धर्म है। थोपते जाओ जो जाए थोपना है, तुम्हारी सरकार बन जाए तुम थोप दो कि तुम ये बन जाओ, तुम्हारी बन गई तो तुम ये बना दो, लेकिन हम तो मूल्यवासी है ना, हमारा धर्म तो मिट्टी की पूजा करने वाला है, इससे अलावा कुछ नहीं, प्रकृति को पूजा करने वाला है, हमें इससे मतलब नहीं। ये तो हमें खुद हमारे बाप दादा से पूछते हैं तो वो तो कभी नहीं बोलते कि हम हिंदू है, कि हम मुसलमान है, कि हम सिख हैं, ईसाई हैं, वो हमने आज तक नहीं सुना हमारे परदादा से। तो हमें ये सब चीजों में नहीं पड़ना है, हमें शिक्षा की ओर जाना है। अंबेडकर साहब का जो MISSION है उसको आगे बढ़ाना है, फूले साहब का, साहू जी महाराज का, यही हमारे बच्चों को सुरक्षा और भविष्य प्रदान करेगा। इसके अलावा मुझे नहीं लगता है कुछ होने वाला है और अन्य काम करने से। और Uma Bharti जी का भी संकेत वही है सर, एक बार हम मिले इतना कुछ कह दिया, हो सकता है आप लोग मिले तो कुछ और कह दें, तो हम चाहेंगे कि आप सभी लोग मिले। मैं कोशिश करूंगा कि आप सबको मिलाने का।
चलिए ये वीडियो उनको भेज दीजिएगा, जब अपलोड करूंगा तो भेज दीजिएगा।
बिल्कुल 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 भेजेंगे सर, बिल्कुल, वो सुनेंगी वो जरूर।
हाँ, तो भेजिएगा उनको। और कह रही थी कि अंबेडकर फुले का जो आंदोलन चल रहा है उससे मेरे ऊपर प्रभाव आया है, कह रही थी।
जी, कहा है उन्होंने, कहा है।
तो ये आप ही लोग की ये है।
एक किताब भी उनके पास थी, अंबेडकर फूले साहब की एक किताब हाथ में लिए थी वो।
अच्छा चलिए,
हाँ, वो एक तैयारी शुरू हो रही है।
अब आदमी कहते हैं ना कि भूला हुआ घर वापस आ जाए शाम में, तो अगर आ जाए तो ठीक है, नहीं तो आपकी लड़ाई हमारी लड़ाई जो संघर्ष हो तो जारी ही रहेगा, चाहे 10 साल लगे चाहे 20 साल लगे, संघर्ष तो जारी रहेगा।
बिल्कुल बिल्कुल, नहीं संघर्ष तो करेंगे सर और जीतेंगे। ये हमारा घर है, कोई कैसे रह सकता है इसमें, बात ये है ना। तो लड़ेंगे, लड़ते आए हैं, अब जीत की ओर जा रहे हैं, हमें विश्वास है कि हम जीतेंगे, मूल निवासी एक होगा पूर्ण रूप से।
तो ये थे फायर ब्रांड Mahendra Singh Lodhi. बहुजन एकता स्थापित करने में इनका जो पूरा ग्रुप है, OBC महासभा काफी एक्टिव है। एक मीटिंग में मैं भी था, ऑनलाइन मीटिंग में, और बहुत ही उत्तेजक और बढ़िया चर्चा हुआ था उसमें। इनको लगातार फॉलो कीजिए, सुनिए, और जो साथी भी सुन रहे हो, देखिए शादी ब्याह तो चॉइस का मसला भी होता है, धीरे धीरे वो परिवर्तन आएगा, एक दिन में आएगा नहीं। धीरे शिक्षा का जैसे प्रचार प्रसार होगा वैसे ये सब बाधाएं भी दूर हो जाएंगी। लेकिन अभी इमीडिएटली है कि उसको बहाना बना के जनगणना का सवाल, चाहे प्रतिनिधित्व का सवाल, चाहे रिप्रेजेंटेशन क्वेश्चन को हम नहीं छोड़ सकते हैं। ये लड़ाई पहले आपको संघर्ष करना पड़ेगा। शुक्रिया महेंद्र, फिर आपसे बात होगी, तब तक आप देख करना।
जय भीम सर,
और महेंद्र जी कितना बढ़िया धाकड़ बोलते हैं, इनको ज्यादा से ज्यादा शेयर करके Madhya Pradesh में ज्यादा शेयर कर दीजिएगा, पहुंचाइए हर जगह, इनको सुनिए। शुक्रिया, कीप वॉचिंग एंड करनामा।
धन्यवाद सर,
अगले एपिसोड में फिर मिलता हूँ आपसे। शुक्रिया, thank you.
thank you sir, जय भीम।
जय हिंद।